हेलो एवरिवन तो यह आपकी पहली एक्सराइज आई होप आप इसको ट्राइ करेंगे तो इस एक्सराइज में आपको करना क्या है आपको कुछ प्रिंट कर्वानी है for example this is double backslash तो ऐसा आपके पास output आना चाहिए है यह आपके पास print होने के बात output आना चीह उसके बात उसके बात आपको प्रेंट करIES आने यह इस मांटें तो आपको करना कहें तह यह आपको यह प्रेंट कर्वान है उस तो यहां पर आपको escape sequence यूज़ करना है आपको space नहीं यूज़ करना उसके बाद यह सब कुछ आपको as a output आना चाहिए ठीक है ऐसा output मिलना चाहिए ठीक है यह escape sequence की तरह ट्रीट नहीं होना चाहिए ऐसा output मिलना चाहिए I hope आप इसको try करेंगे next video में मैं आपको इसका solution बताऊंगा thank you for watching this video I hope आपको इस video पसंद आई होगी अगर पसंद आई तो please like कीजिए अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया तो please subscribe कीजिए और इस video को अपने दोस्तों के साथ share कीजिए and thank you for watching this video